Asia Cup की मेजबानी का मामला अभी भी ठंडा नहीं पड़ा है। Asia Cup की मेजबानी को लेकर जो विवाद चल रहा है वो अभी भी कायम है। एक बार फिर से PCB के चीफ najam sethi ने कुछ ऐसी बातें कही हैं और उन्होंने जो है इस विवाद को और बढ़ाया है। पिछले दिनों ये खबर आ रही थी कि जो Asia Cup का आयोजन है वो श्रीलंका में होगा, लेकिन एक बार फिर से najam sethi सामने आए हैं और उन्होंने हाइब्रिड मॉडल जो पेश किया था, जिसमें ये था कि भारत अपने मैच न्यूट्रल वेन्यू पर खेलेगा और बाकी मैच जो है वो पाकिस्तान में आयोजित किए जाएंगे, तो उसमें जो है अब थोड़ा सुधार किया है और हाइब्रिड मॉडल का प्लान बी पेश कर दिया है। क्या है उनका हाइब्रिड मॉडल का प्लान बी? और इसके साथ ही साथ उन्होंने कुछ गिदड़ भपकी भी दी है। ये पाकिस्तान की आदत रही है, तो कुछ और गिदड़ भपकी जो है najam sethi की तरफ से आया है, उस विषय पर भी हम बातचीत करेंगे। लेकिन पहले बता दूं कि आप देख रहे हैं न्यूज़ 22SCOPE और मैं हूं राकेश रंजन। अब pakistan cricket बोर्ड ने जो है PCB के जो अध्यक्ष हैं najam sethi, उन्होंने अब हाइब्रिड मॉडल का प्लान बी पेश कर दिया है और उन्होंने कहा है कि देखिए Asia Cup में कुल तेरह मैच होने हैं, तो उसमें से कम से कम चार मैच जो है वो पाकिस्तान में आयोजित होने चाहिए। हम थोड़ा सा झुकने के लिए तैयार हैं और हम जो है बाकी मैचेस जो है वो किसी न्यूट्रल वेन्यू पर खेल लेंगे। तो ये बातें najam sethi की तरफ से नई आई है कि वो हाइब्रिड मॉडल का प्लान बी इसे अब कहा जा रहा है। जो चार मैचें पाकिस्तान की टीम आयोजित कर सकती है, तो जो पाकिस्तान, भारत और क्वालिफायर जो है वो एक ग्रुप रह, में रहना है, तो जो पाकिस्तान के दो मैच क्वालिफायर के साथ होंगे, नेपाल के साथ होंगे, वो दोनों मैच पाकिस्तान चाहता है कि वो पाकिस्तान में खेल ले। इसके अलावा अफगानिस्तान और बांग्लादेश का मैच और अफगानिस्तान और श्रीलंका का मैच जो है वो पाकिस्तान में हो जाए। तो ये चार मैच जो है पाकिस्तान चाहता है, जो खबरें आ रही है कि वो पाकिस्तान में हो और बाकी सारे मैचेस के लिए जो है हम न्यूट्रल वेन्यू पर जाने के लिए तैयार हैं, ऐसा PCB का कहना है। लेकिन देखिए जो स्थिति है, बांग्लादेश ने भी साफ कर दिया है और श्रीलंका ने भी साफ कर दिया है कि जो स्थिति है और भारत के समर्थन में है कि अब हाइब्रिड मॉडल एक तरह से खारिज हो चुका है, जो सूचनाएं आ रही हैं और उसके अनुसार जो है श्रीलंका में Asia Cup कराने की बात चल रही है। ऐसी परिस्थिति में पाकिस्तान क्या कर सकता है? तो पाकिस्तान जो है वो Asia Cup से जो है वो अपने आप को बाहर कर सकता है। इतना ही नहीं, वो ये भी गिदड़भपकी दे रहा है कि वो एसीसी से भी बाहर हो सकता है। अलग-अलग सोर्सेस के थ्रू ये गिदड़भपकी देने का प्रयास पाकिस्तान जो है वो कर रहा है, PCB कर रही है। अब देखिए, ये इस तरह की बातें पाकिस्तान कर सकता है। और इसके अलावा जो एक बात पाकिस्तान ने कही है, कहा कि जब भारत को पाकिस्तान आकर खेलने में परेशानी है तो हमें भी विश्व कप के मैचेस खेलने के लिए भारत जाने में परेशानी होगी, क्योंकि उन्होंने कहा कि आप ये मान के चलिए कि हमारी भी सरकार भारत जाने की अनुमति नहीं देने वाली, तो ऐसी परिस्थिति में हमारे मैचेस भी न्यूट्रल वेन्यू पर हों जिसमें कि बांग्लादेश का नाम आ रहा है। तो ये फिर एक और गिदड़ भपकी, ये हालांकि पुरानी गिदड़ भपकी है लेकिन फिर नए तरीके से दी गई है पाकिस्तान की तरफ से, तो ये कहा जा रहा है। अब देखिए इसमें जो है नुकसान किसका होगा, ये बहुत सीधी सी बात है कि अगर आप Asia Cup नहीं खेलते हैं या आप एसीसी से मतलब एशियन क्रिकेट काउंसिल से खुद को बाहर करते हैं, तो जो एसीसी के माध्यम से इकोनॉमिकल सपोर्ट PCB को मिलता है वो बंद हो जाएगा। तो नुकसान किसका हुआ? PCB का। दूसरी बात कि अगर आप विश्व कप खेलने नहीं आते हैं, न्यूट्रल वेन्यू पर अपने मैच मांगते हैं और उसके लिए मेजबान भारत जो है वो तैयार नहीं होता, तो वैसी परिस्थिति में ये हो सकता है कि आप विश्व कप भी न खेल पाएं। तो मान लीजिए कि आप सुरक्षा कारणों का हवाला देकर भारत आने से इनकार भी कर देते हैं, हालांकि इस बात को कोई मानेगा नहीं क्योंकि भारत में तो वैसी कोई बात कभी होती नहीं है, तो लेकिन अगर मान लीजिए ऐसा कुछ हो भी जाता है तो आप अगर भारत नहीं आते हैं, आ, मैं najam sethi से ये बात कह रहा हूं कि अगर आप भारत खेलने नहीं आते हैं तो जो आईसीसी के थ्रू विश्व कप खेलने के लिए आपको पैसा मिलना है वो भी नहीं मिलेगा। आप पाकिस्तान की माली हालत जानते हैं और जो PCB है उसकी भी माली हालत आप जानते हैं कि वहाँ इतना पैसा नहीं है कि कि वो अपने सुरक्षा पर खर्च कर सके। और यही वजह है कि पाकिस्तान सुपर लीग के कुछ मैचेस को दूसरे देश में शिफ्ट करना पड़ा। तो ये आप समझ सकते हैं कि उनके जेब में पैसे नहीं हैं, लेकिन बातें आप उनसे जितनी बड़ी ले लें वो देने के लिए पाकिस्तान बिल्कुल तैयार बैठा रहता है। वर्तमान राजनीतिक स्थिति जो पाकिस्तान में है, जो अस्थिरता वहां देखने को मिल रही है, ऐसे में कोई देश वहां जाकर खेलने की सोचेगा भी कैसे?
क्योंकि वहां पर इससे पहले इस तरह की अप्रिय घटनाएं हो चुकी हैं। तो इसलिए जो है किसी भी देश का डर जाना स्वाभाविक है और वहां सुरक्षा पाकिस्तान में एक कारण हो सकता है और एक बड़ा कारण है, और इसी वजह से जो कई देशें हैं वहां जाने के लिए नहीं चाहती हैं। दूसरी बात जो है वो पाकिस्तान ये कह रहा है कि देखिए अगर न्यूट्रल वेन्यू पर जाना है तो आप दुबई में चलिए, क्योंकि मैं मेज़बान हूँ, पाकिस्तान का कहना है कि वो मेज़बान है तो वो न्यूट्रल वेन्यू का चयन उसे करना चाहिए। लेकिन जैसा कि आप जानते हैं कि बांग्लादेश और श्रीलंका ने ये साफ कर दिया है कि वो दुबई नहीं जाना चाहेंगे, क्योंकि दुबई में सितंबर के महीने में गर्मी बहुत होती है, उसी वक्त Asia Cup होना है, तो वो दुबई नहीं जाना चाहेंगे क्योंकि वहाँ पर खिलाड़ियों के चोटिल होने की संभावना बहुत बढ़ जाती है। इसके जवाब में PCB का तर्क ये है कि देखिए पहले भी आईपीएल के जो कुछ मैचेज हैं वो दुबई में आयोजित किए जा चुके हैं इसी मौसम में, इसी समय में। इसके अलावा Asia Cup का भी आयोजन यहाँ पर हो चुका है इसी मौसम में, इसी महीने में, तो फिर इस बार क्यों नहीं? तो ये चीज़ भी पाकिस्तान को समझना चाहिए कि देखिए जो जब जिसका आप उदाहरण दे रहे हैं जिस वक्त का, उस वक्त कोई विश्व कप नहीं होने वाला था। इस साल क्रिकेट का वनडे का विश्व कप होना है, तो कोई भी टीम चाहेगी कि विश्व कप से पहले उसके खिलाड़ी चोटिल ना हो, ताकि वो अपनी जो बेस्ट पॉसिबल 11 है उसे विश्व कप में उतार सके। तो ये समझने की भी जरूरत PCB को है। फिलहाल आपके लिए सूचना यही है कि pakistan cricket बोर्ड जो है हाइब्रिड का मॉडल प्लान बी जो है वो लेकर आया है, जिसके तहत वो 4 मैचों की मांग कर रहा है जो कि पाकिस्तान में आयोजित होने चाहिए। इसके अलावा उसने हाइब्रिड मॉडल को विश्व कप में भी अपनाने की बात कही है और उन्होंने कहा है कि जब भारत पाकिस्तान खेलने के लिए नहीं आ सकता है तो पाकिस्तान भी विश्व कप खेलने के लिए भारत नहीं जाएगा, हमारी सरकार हमें अलाउ नहीं करेगी, हमें परमिशन नहीं देगी। ऐसी परिस्थिति में हमारे मैच न्यूट्रल वेन्यू में कराए जाएं। हालांकि वो भूल रहा है कि और भी अन्य टीमें हैं जो विश्व कप के लिए क्वालिफाई अभी करने वाली हैं, तो कहीं ऐसा ना हो कि पाकिस्तान को विश्व कप से भी हाथ धोना पड़े और ऑलरेडी जो 8 टीमें विश्व कप के लिए अब तक क्वालिफाई कर चुकी हैं वो 7 हो जाएं, और जो क्वालिफायर टूर्नामेंट जिम्बाब्वे में अभी जून जुलाई में होने वाला है उसमें से जो 2 टीमों को क्वालिफाई करना है उसके बदले 3 टीमों को क्वालिफाई करा लिया जाए। आप जानते हैं कि उसमें 2 पूर्व विश्व विजेता टीमें भी हैं, श्रीलंका वेस्ट इंडीज की टीमें अभी क्वालिफाई नहीं कर सकी हैं, इसके अलावा जिम्बाब्वे है, तो आप नीदरलैंड है जो कि विश्व कप खेल चुका है, तो ऐसे देश ऑलरेडी उसमें हैं, तो 3 टीमों को वहां से भी लिया जा सकता है। तो मेरे, मेरा जो है वो PCB को तो यही सलाह मैं दूंगा कि इस तरह की बातें न करें और जो सच्चाई है उसको स्वीकार करना चाहिए। और अगर न्यूट्रल वेन्यू पर मुकाबला होता है तो पाकिस्तान को भी खेलना चाहिए, मुझे ऐसा लगता है। अभी के लिए इतना ही, इजाज़त दें, नमस्कार।